Hello everyone, welcome to study IQ. और आज के इस लेक्चर के अंदर हम डिस्कस करने जा रहे हैं हमारा set 6, जिसको लेके आ रहा हूं मैं। मेरा नाम है dr vipan goyal। सो ये best 500 की हमारी सीरीज चल रही है, सो इसको आप एंजॉय कीजिए घर पे बैठ के। सो, बाकी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं आप सोशल मीडिया के ऊपर। This is my Facebook link, this is my Instagram link. यहाँ पे अपने डाउट्स, अपने एग्जाम पेपर वगैरह आप सेंड कर सकते हो। And this is my Gmail ID link. और टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन करना मत भूलें। इसके ऊपर सारे लेक्चर जितने भी शेयर होते हैं मेरे द्वारा शेयर किए जाते हैं, सिर्फ और सिर्फ मेरे लेक्चर शेयर होते हैं यहाँ पे। इससे आपको सारी नोटिफिकेशन मिलती जाएगी। dr vipan goyal आपको ज्वाइन कर लेना है टेलीग्राम के ऊपर। And this is my Twitter link, यहाँ पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। एंड जीएस कोर्स आप परचेज कर सकते हैं। कल वैसे लास्ट डेट थी बट हमने डिस्कस किया, तो अभी आप जो है कोर्स जो है अभी भी परचेज कर सकते हैं। नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में। ऐप डाउनलोड कीजिए, VIP 500 coupon code use कीजिए। बहुत बच्चों की डिमांड थी तो हमने कूपन कोड अभी भी ऑन करके रखा हुआ है। सो, बाकी अगर आप किसी भी स्टेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, एसएससी, रेलवे और डिफेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको ये कोर्स बहुत बेनिफिट देगा। और इसके अंदर जो है हमारे 250 प्लस लेक्चर्स हैं, पीडीएफ आपको हर लेक्चर की मिलेगी, डाउनलोड ऑप्शन आपको मिलेगा और 2 साल तक आप इन वीडियोस को देख सकते हो घर में बैठ के। आराम से पढ़िए, कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, सब चीज़ क्लियर होती जाएगी आपको। तो देखिए जी, आज हमारे स्क्रीन के ऊपर पहला क्वेश्चन क्या कहता है। क्वेश्चन कहता है कि इनमें से कौन सा ऐसा ब्रिटिश इंडिया के अंदर गवर्नर जनरल था जिसने ट्रिपल अलायंस बनाई थी, किसके अगेंस्ट? टीपू सुल्तान के अगेंस्ट। तो टीपू सुल्तान जो है मैसूर से बिलोंग करते हैं। टीपू सुल्तान के अगेंस्ट किसने ट्रिपल अलायंस बनाई थी? ट्रिपल अलायंस का मतलब 3 लोग इसके अंदर आए थे और वो कौन कौन से थे? एक थे इंग्लिश थे और एक थे आपके इंग्लिश थे, निज़ाम थे और मराठास थे। तो इन तीनों को मिल के एक ट्रिपल अलायंस बनती है और इसको अगेंस्ट किसके किया? इनको अगेंस्ट किया टीपू के साथ, टीपू सुल्तान के साथ। अब बात यह है कि अंग्रेज पूछ रहे हैं कि इसमें अंग्रेज कौन था, तो वो हैं इनमें से लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने ट्रिपल अलायंस बना के टीपू सुल्तान को हराया था। और प्लस एक चीज़ और आपको मैं बताता हूँ टीपू सुल्तान के बाद बारे में। टीपू सुल्तान की जो कैपिटल थी that is the Srirangapatnam, Srirangapatnam. And one more thing is कि जो आपको याद रखनी है टीपू सुल्तान के बारे में, तो ये जैकोबियन जैकोबियन जो है आपका फ्रेंच क्लब था, उसका एक मेंबर था। और प्लस एक और याद रखिए चीज़ आप कि जो लॉर्ड कॉर्नवालिस है, लॉर्ड कॉर्नवालिस हैं, इनको हम कहते हैं father of civil services in India. Civil सेवाओं के जनक इंडिया के अंदर कौन है? वो है लॉर्ड कॉर्नवालिस। अगर उन्होंने पूछा कि ऑल इंडिया सर्विसेज के जनक कौन है इंडिया में, ऑल इंडिया सर्विसेज के, तो उसका आंसर आपने लगाना है ऑल इंडिया सर्विसेज के जनक जो हैं वो हैं वल्लभ भाई पटेल। ध्यान रखिए इस चीज़ को। सिविल सर्विस पूछा तो लॉर्ड कॉर्नवालिस और अगर ऑल इंडिया पूछा तो वल्लभ भाई पटेल। बाकी लॉर्ड मिंटो जो बिलोंग करते हैं मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म 1909 के अंदर जब जो है कम्युनल के कम्युनल के लिए, कम्युनिज्म के लिए, कम्युनल जो है आपके हिंदू मुसलमान वाली बातें करी थी, तो लॉर्ड मिंटो उस टाइम पे थे। लॉर्ड वेलेस्ले, इन्होंने ट्रिपल सॉरी इन्होंने जो चलाया था सब्सिडरी अलायंस चलाई थी, सहायक संधि चलाई थी सत्रह सौ अठानवे के अंदर, और जो है Nizam of Hyderabad was the first जिन्होंने साइन किया था। वॉरेन हास्टिंग ये वो ही पर्सन है जो गवर्नर जनरल बंगाल के पहले बने थे। तो आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन कॉर्नवालिस। इनमें से ऐसी कौन सी ब्रांच है सॉइल साइंस की जो डील करती है जो भी सॉइल के ऊपर, मिट्टी के ऊपर लिविंग बीइंग रहता है। कहने का मतलब ये है कि सॉइल की सॉइल साइंस की ऐसी कौन सी स्टडी है जिसके अंदर जो है अगर कोई जीवित व्यक्ति है सॉइल के ऊपर उसको हम क्या कहते हैं। पहली बात तो अगर मैं कहूँ कि सॉइल की स्टडी को क्या कहते हैं, तो सॉइल की स्टडी को हम कहते हैं पीडोलॉजी। क्या कहते हैं हम? पीडोलॉजी कहते हैं। बट क्वेश्चन क्या है कि सॉइल के ऊपर लिविंग बीइंग की स्टडी को क्या कहते हैं, उसकी स्टडी को बोला जाता है it's edaphology. Edaphology that means B is the correct answer, edaphology बोला जाता है। और प्लस यहाँ पे एक और वर्ड है एंड्रोलॉजी। एंड्रो मतलब एंड्रो वर्ड होता है मेल कैटेगरी, मेल के लिए हम वर्ड यूज़ करते हैं, और लॉजी मतलब स्टडी। तो यहाँ पे ऐसी फिजियोलॉजी और साइंस की ब्रांच जो मैन के लिए जो पर्टिकुलर डिजीज़ होती हैं और उनकी कंडीशन क्या होती है उसके बारे में डील करती है। एग्रोबायोलॉजी, एग्रो मतलब एग्रीकल्चर, बायोलॉजी मतलब लिविंग बीइंग की स्टडी को। एग्रोबायोलॉजी का मतलब ये है कि ऐसी सॉइल साइंस जो प्लांट न्यूट्रिशन, प्लांट के न्यूट्रिशन के लिए और प्लस क्रॉप के प्रोडक्शन के लिए, क्रॉप की इतनी प्रोडक्शन हो रही है उसकी स्टडी को हम कहते हैं एग्रोबायोलॉजी। नेक्स्ट है डेस्मोलॉजी। डेस्मोलॉजी क्या होती है? जो कंसर्न रखती है लिगामेंट्स के साथ, ऐसी स्टडी जो लिगामेंट्स के साथ कंसर्न रखती है और बोन जो है लिगामेंट्स के साथ जो है कंसर्न रखती है, मेनली लिगामेंट्स के साथ, ठीक है। तो लिगामेंट डेस्मोलॉजी उसको कहते हैं। अब बात यह है कि लिगामेंट्स क्या होते हैं? लिगामेंट्स वो होते हैं जो बोन से बोन को जोड़ते हैं, जो हड्डियों के बीच में जो जुड़ी होती हैं दो हड्डियां, वो लिगामेंट के साथ जुड़ी होती हैं। अगर उसने पेपर में पूछ लिया कि टेंडन क्या होते हैं, what are the tendons, tendon क्या होते हैं? जो बोन, हड्डी और मांसपेशी को जोड़ती है, बोन और मसल को जोड़ने वाला क्या होता है? टेंडन होता है। तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या बनेगा? B option, edaphology. नेक्स्ट है who commanded the Maratha army in the third battle of Panipat. तीसरी बैटल जो हुई थी पानीपत की, तो मराठा आर्मी के अंदर उसको कमांड किसने किया था? ये पिक्चर किसकी आपको नजर आ रही है? ये पर्सन है सदा शिवराव भाऊ। तो आंसर इज सी ऑप्शन. अभी आपने देखी भी होगी पानीपत की थर्ड बैटल वाली लड़ाई आई थी जिसमें जो है अर्जुन कपूर ने रोल प्ले किया था सदाशिव राव का। और से ये जो लड़ाई हुई थी सत्रह सौ इकसठ के अंदर हुई थी, और ये सत्रह सौ इकसठ के अंदर जो लड़ाई हुई थी मराठा और अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुई थी, अहमद शाह अब्दाली के बीच में हुई थी, और इसमें अहमद शाह अब्दाली जीता था और मराठास हारे थे। अब पहली बैटल ऑफ पानीपत जो हुई थी वो पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में हुई हुई थी, और बाबर और इब्राहिम लोदी की लड़ाई हुई थी जिसमें बाबर जीता था।
फिर हुई थी 1556 में, ये किसमें हुई थी? अकबर और हेमू के बीच में, और इसमें अकबर जीता था। तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या बनेगा जी? Sadashiv Rao Bhau, that is third option. Next question देखिए क्या कहता है, a closed economy is a kind of economy in which. देखिए मैं हमेशा एक बात बोलता हूं, जब भी क्लोज्ड वर्ड का मतलब आ गया एक बंद, अगर ओपन वर्ड का मतलब आ गया तो खुला, ठीक है। सो हम कहते हैं कि देश में अगर ओपन इकोनॉमी है, मैं हमेशा इसको एग्जांपल लेता हूं मार्केट की लेके, मार्केट को लेके एग्जांपल लेता हूं। मार्केट मतलब जहां पे हम नॉर्मल सामान खरीदते खरीदते हैं, बंद कर लेते हैं, ठीक है, खरीदते बेचते हैं। तो अगर हम कहें कि मार्केट ओपन है तो मार्केट ओपन का मतलब दुकानें खुली हुई हैं, तो जिसमें सेल और परचेज दोनों हो रहा है। तो क्लोज्ड अगर मार्केट है तो उसका मतलब सेल और परचेज वहां पे नहीं हो रहा। तो इकोनॉमी वर्ड यूज किया है, किसी देश के बारे में बात कर रहा है, तो इसका मतलब ऐसा देश जहां पे ना तो एक्सपोर्ट होता है ना इंपोर्ट होता है, ना आयात होता है ना निर्यात होता है, उसको हम क्या कहते हैं? क्लोज्ड इकोनॉमी कहते हैं। और अगर उन्होंने पूछ लिया कि हाँ भाई जहां पे ट्रेड होता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट होता है, तो उस कंट्री की इकोनॉमी को हम क्या बोलते हैं? उस कंट्री की इकोनॉमी को हम ओपन इकोनॉमी वर्ड यूज करते हैं। ये आपको ध्यान रखना है। तो answer is D option. Next question देखिए जी, ऐसा कौन सा वेद है जो म्यूजिक के लिए बात करता है इंडियन टेक्स्ट के अंदर? तो ये है जी ये वाला वेद, दैट इज कॉल्ड सामवेद। तो आंसर क्या बनेगा जी आपका? सी ऑप्शन बनेगा, Samaveda is the correct answer. और सामवेद को पढ़ने वाला जो पंडित है उसको हम क्या कहते हैं? उद्गात्री कहते हैं। और सामवेद का जो उपवेद है, सामवेद का जो उपवेद है वो कौन सा है? गंधर्व वेद है। सो गंधर्व वेद किसके लिए बात करता है? अगेन आर्ट एंड म्यूजिक के लिए बात करता है। तो आंसर आपका क्या बन गया? C option. बट यहाँ पे मैं और भी बता देता हूँ आपको कि सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट वेद है वो कौन सा है आपका? ऋग्वेद है, जो आपका सबसे ओल्डेस्ट टेक्स्ट है, ओल्डेस्ट टेक्स्ट है। और एक इसका उपवेद है आयुर्वेद है, जिसो जो मेडिसिन के लिए बात करता है। और नेक्स्ट इसके अंदर ऑप्शन में देखिए जैसे यजुर्वेद है। यजुर्वेद किसके लिए बात करता है? सेक्रीफाइसेस के लिए बात करता है, सेक्रीफाइसेस के लिए। और प्लस इसका जो उपवेद है वो कौन सा है? धनुर्वेद है, धनुष बाण, ठीक है, धनुर्वेद। ये भी किसके लिए बात करेगा? वॉरफेयर के लिए बात करेगा। और नेक्स्ट है इसके अंदर अथर्ववेद। अथर्ववेद किसके लिए है? मैजिकल फॉर्मूला, मैजिकल जो जितने जितने भी आपके टूना माना जिसे आप कहते हैं, काला जादू वगैरह कहते हैं, वो होता है अथर्ववेद के अंदर। क्लियर। और प्लस एक चीज और आपको याद रखनी है कि अथर्ववेद का जो उपवेद है वो कौन सा है? अथर्ववेद का जो उपवेद है दैट इज कॉल्ड शिल्पवेद, शिल्पवेद, ठीक है, ये है शिल्पवेद। और शिल्पवेद किसके लिए बात करता है? शिल्पकारी यानी कि स्कल्प्टर के लिए बात करता है, यानी कि शिल्प वगैरह बनाने के लिए बात करता है। तो आंसर इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन। बाकी यहाँ पे लिखा हुआ पुरुषुक्ता, सो पुरुषुक्ता मंडल कहते हैं एक, पुरुषुक्ता मंडल जो है ऋग्वेद के अंदर है। टेंथ चैप्टर जो है आपका पुरुषोत्तम मंडल है, जिसमें कास्ट सिस्टम के बारे में बात करी है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र के बारे में बात करी हुई है। तो आंसर इस क्वेश्चन का अगेन सी ऑप्शन बनेगा।
नेक्स्ट है फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी इस बारंबारता और इसको आवर्ती कहते हैं हिंदी में, आवर्ती, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। जो फ्रीक्वेंसी है उसको किस में मापा जाता है? फ्रीक्वेंसी होता किस में है? Velocity upon wavelength, V upon lambda, और इसकी यूनिट क्या होती है? Hertz, H Z that is hertz is the right answer, A option is the correct one. अब यहाँ पे मीटर पर सेकंड है, मीटर पर सेकंड किसके होते हैं? स्पीड की यूनिट होती है, स्पीड की, ठीक है, गति की यूनिट होती है। और रेडियन किसकी होती है? रेडियन होती है एंगल की। और वॉट किसकी होती है? ये होती है पावर की, ठीक है। तो आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन बनेगा, hertz is the correct answer. Who began the Faraizi movement, यानी कि फारेजी आंदोलन जो है वो किसने स्टार्ट किया था? ये जो आंदोलन था एक्चुअली बंगाली मुस्लिम्स ने स्टार्ट किया था, बंगाली मुस्लिम्स ने स्टार्ट किया था और एक रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट थी। और इसका मतलब क्या था कि जो अल्लाह ने ड्यूटीज़ दे रखी हैं उसके लिए आपका कंपलसरी खड़े रहना कि हाँ आपको वो चीज़ें माननी है। तो ये जो मूवमेंट स्टार्ट करी थी हाजी शरीतुल्ला ने स्टार्ट करी थी, तो ए ऑप्शन क्या बनेगा? करेक्ट आंसर बन जाएगा, A option very very important, Haji Shariatullah. Next है, इनमें से कौन सा ऐसा कमीशन है, कौन सा ऐसा आर्टिकल है जो फाइनेंस कमीशन के लिए बातें करता है, यानी कि वित्त आयोग के लिए बातें करता है? तो वो बात करता है आर्टिकल 280। आर्टिकल 280 के अंदर जो है वित्त कमीशन के बारे में बात करी गई है। अभी हमारा फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन चल रहा है, एन के सिंह जो है इनके चेयरपर्सन है। और जो फाइनेंस कमीशन है ये पाँच साल के लिए चुना जाता है। इसके अंदर पांच मेंबर ही होते हैं जिनको नॉलेज होती है फाइनेंस के लिए, पैसे के लिए नॉलेज होती है। और प्लस एक चीज़ और बताता हूँ कि फाइनेंस कमीशन का जो काम होता है कि सेंटर और स्टेट के बीच में जितना हमारा टैक्स कलेक्ट होता है, सेंटर और स्टेट में डिवीजन करना, वो किसका काम होता है? फाइनेंस कमीशन का काम होता है। ये आपको याद रखना है। तो आर्टिकल 280 is the right answer. But यहाँ पे देखिए जी, यहाँ पे ऑप्शन और मैं बता देता हूँ कि यहाँ पे मैंने लिख भी दिया है आर्टिकल 269 क्या होता है कि ऐसे टैक्स, टैक्स, ऐसे टैक्स जो सेंटर लगाती है, यूनियन लगाती है, बट स्टेट्स को दिए जाते हैं, वो आर्टिकल 269 होता है। 268 का मतलब क्या होता है कि ऐसे टैक्स जो आपकी ड्यूटीज जो हैं यूनियन द्वारा लगाई जाती हैं, सेंटर द्वारा लगाई जाती हैं, बट उसको कलेक्ट करने वाला जो है, अप्रोप्रिएट करने वाला कौन होता है, वो स्टेट्स होती हैं। आर्टिकल 265 क्या कहता है? आर्टिकल 265 ये कहता है कि कोई भी टैक्स ना तो लगाया जाएगा ना कलेक्ट किया जाएगा except by the authority of the law. Law के बिना जो है ये चीज़ें कभी भी नहीं लगेंगी, आर्टिकल 265 कहता है। इस क्वेश्चन को, इसके आंसर जो साथ में मैंने दिए हैं, इसका रीज़न सिर्फ ये है कि आपको ढंग से थोड़ा सा समझ आ जाए। 269, 268 में कंफ्यूज मत हो जाना, 265 भी इंपॉर्टेंट है, मतलब चारों के चारों आर्टिकल बड़े इंपॉर्टेंट हैं, इसलिए यहाँ पे लिखे गए हैं। तो answer is A option, article 280 is the finance commission.
नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा ऐसा चोला एम्परर है जिन्होंने अपनी डॉटर को ऑफर किया मैरिज के लिए, किसके साथ? चालुक्य इट्स विमलादित्य, चालुक्य विमलादित्य के साथ जो है शादी करवाई थी। तो वो पर्सन कौन थे? वो थे राजा राजा। कौन थे? राजा राजा। राजा राजा उन्होंने अपनी डॉटर जो है that is it's Kundavai, Kundavai, इन्होंने जो है शादी किसी के, किसके साथ करवाई? चालुक्य विमलादित्य के साथ करवाई। ठीक है, तो answer is D option, Raja Raja. Next question देखिए, जो ब्रीदिंग रेट होता है जब हम सांस लेते हैं रेस्ट पोजीशन के ऊपर, तो हम कितनी बार सांस लेते हैं? ठीक है, पहली बात तो ब्रीदिंग रेट को मेजर करने वाला जो मीटर होता है, इंस्ट्रूमेंट होता है, वो होता है स्पायरोमीटर। क्या होता है? स्पायरोमीटर। और हमारे जो लंग्स हैं ये आपका गैसेस एक्सचेंज करते हैं, ये है जी लंग्स। और एक्चुअली लंग्स के अंदर कौन सा पार्ट होता है? एल्वियोलाई जो है एक्सचेंज करते हैं गैस को। और हमारा जो नॉर्मल होता है पंद्रह से अठारह जो होता है, पंद्रह से अठारह बार आप एक मिनट में सांस ले लेते हैं। अब आपको एक चीज़ और पता होनी चाहिए कि जो ये लंग्स हैं इनकी जो आउटर लेयर है ना, ये वाली, ये आउटर लेयर है, इसको हम क्या कहते हैं? ये भी क्वेश्चन बहुत बार पेपर में पूछा जाता है। इसको हम कहते हैं प्लूरल मेम्ब्रेन। इसको क्या कहते हैं हम? प्लूरल मेम्ब्रेन भी कहा जाता है। This is very very important. और डायफ्राम है ये वाला जो हमारे ऊपर चेस्ट वाले हिस्से को और एब्डोमेन वाले हिस्से को अलग कर देता है। तो answer is B option, that is fifteen to eighteen times. कौन सा इनमें से ऐसा वाइसरॉय है जिसने विक्टोरिया मेमोरियल कोलकाता में बनाने के लिए जो है सजेशन दी थी, बोला गया था कि आप जो है विक्टोरिया मेमोरियल बनाइए। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि जो विक्टोरिया मेमोरियल है ये हमारा बहुत बड़ी लार्ज मार्बल बिल्डिंग है। कहाँ पे? कोलकाता के अंदर, वेस्ट बंगाल के अंदर। और ये क्या जो क्वीन जो है विक्टो कौन से वाइसरॉय ने बोला जो है बोला था, ये बोल रहे हैं क्वीन विक्टोरिया की याद में बनाया गया था, ये सबको पता है। और ये बना कब था? 1906 से लेकर 1920 के वन के बीच में। एक्चुअली ये डिसाइड किसने किया था? ये डिसाइड किया था लॉर्ड कर्जन ने। So B A option is the right answer. अभी अगर हम बात करें तो ये अभी किसके अंडर आता है? तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर आता है, जो अभी हमारे देश में आता है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के अंडर। और प्लस बात ये है कि ये जो लॉर्ड कर्जन है ये वही पर्सन है जिन्होंने बंगाल पार्टीशन करवाया था 16 अक्टूबर 1905 में। क्लियर, ये भी आपको याद रखना है। लॉर्ड डलहौजी के बारे में याद रखना है, इन्होंने डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स चलाई थी और ये वही पर्सन है जो लॉर्ड डलहौजी वही पर्सन है जो अठारह सौ तिरपन में पहली जो ट्रेन चली थी हमारी 34 किलोमीटर की बॉम्बे टू थाने, इन्होंने चलवाई थी। लॉर्ड रिपन जो है इनके टाइम पे आया था फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट, पहला फैक्ट्री एक्ट जो है जो बच्चों के लिए आया था वो फर्स्ट फैक्ट्री एक्ट जो है यहाँ पे देखने को मिला था। और लॉर्ड रिपन को हम बोलते हैं father of local self governance. Local self governance यानी कि स्थानीय सेवाओं के जो जनक हैं वो लॉर्ड रिपन है। लॉर्ड हार्डिंग वो पर्सन है जब हमारा देश जो है जब कोलकाता से दिल्ली कैपिटल शिफ्ट करी जा रही थी, डिसाइड हुआ था 1911 में, लेकिन शिफ्ट कब हुई थी? 1912 में। तब जब डिसाइड किया जा रहा था तो इनके ऊपर बम फेंका गया था लॉर्ड हार्डिंग के ऊपर, और ये जो बम फेंका था रास बिहारी बोस ने फेंका था, रास बिहारी बोस ने फेंका था, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या बनेगा? A option, Lord Curzon. The oldest deciphered script of the Indian subcontinent, सबसे पुरानी जो है गुड़ लिपि जो है हमारे देश की कौन सी है? तो वो है जी इसके अंदर लिपि, that is Brahmi. So Brahmi is the right answer. और ब्रह्मी में अशोका की इंस्क्रिप्शन भी लिखी गई है, अब मैंने आपको बताया था अशोका की इंस्क्रिप्शन और कौन सी ब्रह्मी के अलावा कौन कौन सी लैंग्वेजेस में लिखी गई है? ग्रीक में लिखी गई है, अरमाइक में लिखी गई है और खारोष्ठी में भी लिखी गई है, खारोष्ठी में भी लिखी गई है। हड़प्पन की तो कोई भी आपकी लैंग्वेजेस नहीं थी, इसको हम बोस्ट्रोफिडोन कहते हैं, और बोस्ट्रोफिडोन का मतलब एक right to left, left to right लिखा गया है। और पिक्टोग्राफिक भी आप इसको कह सकते हो कि हमें पिक्चर से देखने को आपको मिलता है पता। और देवनागरी स्क्रिप्ट हिंदी की है जी। प्राकृत लैंग्वेज जो है, प्राकृतिक लैंग्वेज जो नॉर्मल भाषा, नॉर्मल बातों में बात करते हैं, that is called Prakrit, clear. और मेनली जो अशोका के इंस्क्रिप्शन है वो प्राकृत लैंग्वेज कह देते हैं, लेकिन उनके अंदर लैंग्वेजेस ये चार लैंग्वेजेस आती हैं। तो आंसर इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन बनेगा, Brahmi is the correct answer, A option. Where is the Tungabhadra sanctuary located? Tungabhadra के साथ हमारे दिमाग में एक आता है जी, कहाँ पे? कर्नाटक में होगी, ठीक है। तो आंसर क्या बनेगा? सी ऑप्शन सीधा। अब तुंगभद्रा रिवर के किनारे एक किंगडम थी जिसे आप विजयनगर एम्पायर कहते थे, विजयनगर किंगडम कहते थे, जिसे आजकल हम किस नाम से जानते हैं? हम्पी के नाम से जानते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। हरिहर और बुक्का ने स्टार्ट किया था। बट यहाँ पे कर्नाटक में आपको और भी सेंचुरीज मिल जाएंगी, कौन कौन सी? जैसे घटप्रभा है, बहुत इंपॉर्टेंट है घटप्रभा। और एक बर्ड सेंचुरी है यहाँ पे रंगनथितु, रंगनथितु थीटू बर्ड सेंचुरी, ठीक है, रंगनथितु बर्ड सेंचुरी यहाँ पे देखने को मिलती है। Someshwara world, Someshwara wild life sanctuary भी यहाँ पे देखने को आपको मिलती है। बाकी जो ऑप्शन है जैसे एमपी है, सो एमपी में गांधी सागर, गांधी सागर सेंचुरी, गांधी सागर सेंचुरी देखने को मिलती है, क्लियर। और केन घड़ियाल देखने को मिलती है, केन घड़ियाल सेंचुरी देखने को मिलती है, ये याद रखना। और यूपी के अंदर अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व है देखने को मिलता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सुर सरोवर सेंचुरी है यहाँ पे, सुर सरोवर सेंचुरी है यहाँ पे, क्लियर। और वेस्ट बंगाल की अगर हम बात करी जाए तो वेस्ट बंगाल के अंदर जो है महानंदा, महानंदा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी देखने को आपको मिलती है यहाँ पे, ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो आंसर इज सी ऑप्शन. ये जो मैंने कर्नाटक के लिए बता, बताया है, Tungabhadra, Ghataprabha, Ranganathittu, Someshwara, this are, these are the very very important questions. So answer is C option.
इनमें से इन कौन सी ऐसी जो डिजीज़ है वो वायरल डिजीज़ है, यानी कि विषाणुओं से होती है। तो देखिए जी, पहले ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलते हैं। Beri beri, beri beri vitamin B one की कमी से होती है, था जो है थियामिन इसका नाम होता है विटामिन बी वन का, उसकी कमी के कारण। मीजल जो होती है खसरा, ये होती है जी आपकी वायरल के कारण, ठीक है, और इसका जो वायरस है that is called rubeola virus, ठीक है, याद रखना है। तो आंसर इज बी. और रिकेट्स जो होती है विटामिन डी की कमी से होती है, और विटामिन डी होता है calcium containing vitamin, sunshine vitamin कहते हैं, और इसमें हड्डियां कमज़ोर होने लग जाती हैं। कैल्सीफेरोल जो है इसका नाम होता है। और सिफिलिस की बात करी जाए तो ये बैक्टीरियल डिजीज़ होती है ट्रेपोनीमा पैलिडियम के कारण, ट्रेपोनीमा पैलिडियम के कारण देखने को आपको मिलती है। ये सारे चीज़ें आपको याद रखनी है, तो आंसर इज बी ऑप्शन. इनमें से ऐसा कौन सा ऐसा आर्टिकल है, अनुच्छेद है, जब स्पीकर यानी कि लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं वो कहते हैं कि अपनी मदर टंग में आप बात कर सकते हैं हाउस के अंदर। ये स्पीकर बताएगा, हमेशा अध्यक्ष बताएगा कि अपनी मदर टंग में, अपनी मातृभाषा में आप बात कर सकते हैं। तो ये किस आर्टिकल में लिखा गया है? आर्टिकल 120 ए के अंदर लिखा गया है, 121, 120 ए कॉलम के अंदर लिखा गया है। तो answer is C option. Article 110 क्या कहता है? मनी बिल के बारे में कहता है। मनी बिल और बिल के अंदर डिफरेंस ये होता है, बिल एक प्रपोजल होता है, मनी बिल में पैसे की बात लिखी होगी। अगर बिल के ऊपर स्पीकर के साइन हो जाएं, किसी भी बिल के ऊपर स्पीकर के साइन हो जाएं तो वो मनी बिल बन जाता है। ये ध्यान रखिए, 14 दिन में पास करने की पावर होती है, राज्यसभा के पास कोई पावर नहीं होती, सारी पावर लोकसभा के पास होती है। आर्टिकल 122 की अगर मैं बात करता हूं कि जो भी पार्लियामेंट में मीटिंग्स चल रही होती है, जो भी आ, सारा काम चल रहा होता है, तो उसमें कोर्ट जो है बिल्कुल इंटरफेयर नहीं कर सकती। Courts can not be inquire into the proceedings of the parliament, ध्यान रखना। आर्टिकल 126 की अगर मैं बात करूं तो वो क्या कहता है कि ये कहता है appointment of the chief justice. ये चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट के बारे में कहता है कि अगर चीफ जस्टिस का ऑफिस अगर वेकेंट है या किसी रीज़न के कारण एब्सेंट है तो वो किस तरीके से जो दूसरा जज होगा वो इसके काम संभालेगा, वो आर्टिकल 126 में बात आती है। और इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? सी ऑप्शन, आर्टिकल 120 और A column, answer is C. इनमें से कौन सा ऐसा एक्ट है जो बताता है डेआरकी के लिए? डेआरकी के लिए जिसे आप जिसे आप कहते हैं कि जब आपकी डेआरकी वर्ड का मतलब ये होता है कि जब पावर जो है डिवाइड करी जाए, प्रांतों के अंदर पावर डिवाइड कर दी जाए। कहने का मतलब ये है कि हाँ जी, जो दो चीज़ें होंगी, एक ट्रांसफर सब्जेक्ट बन जाएंगे, एक रिजर्व सब्जेक्ट बनेंगे। रिजर्व सब्जेक्ट क्या होंगे, जिसमें सारा गवर्नर जनरल के पास रहेगा काम, और ट्रांसफर होंगे कि हाँ गवर्नर जनरल उसमें होगा, लेकिन हाँ कुछ पावर आपको दे दी गई है, आप पढ़ सकते हो, सुन सकते हो, लेकिन अल्टीमेटली पावर कहाँ पे चली जाएगी, गवर्नर जनरल के पास चली जाएगी, जो मेन पावर होगी। तो ये किस एक्ट में आया था? तो ये आया था गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 के अंदर, और ये 10 सालों के लिए बात हुई थी। आंसर इज सी ऑप्शन. और इसका जो है रिफॉर्म आए थे that is called Montagu Chelmsford reform. Montagu Chelmsford reform जो थे वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में आए थे, जिसमें डायरकी की बात करी गई थी। अठारह सौ बानवे का जो एक्ट है इसमें बात करी गई थी अठारह सौ बानवे में that is the indirect elections की बात करी गई थी, अप्रत्यक्ष इलेक्शंस की। 1909 में कम्युनलिज्म के बाद ऊपर बात हुई थी, हिंदू हिंदू को वोट देगा, मुसलमान मुसलमान को, और हिंदू मुसलमान वर्ड जो है 1919 में यूज होने लग गए थे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, पचहत्तर परसेंट हमारा कॉन्स्टिट्यूशन यहाँ से बना हुआ है। 1935 में फेडरल स्ट्रक्चर के ऊपर बात करी गई थी और जहाँ पे सारी पावर डिवाइड करने की बात करी गई थी, लेकिन इस एक्ट के लिए जवाहरलाल नेहरू जी की एक स्टेटमेंट थी, this act is a new act of slavery, slavery के लिए नया एक्ट बनाया है, ये बनाया गया था जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा। तो आंसर इस क्वेश्चन का सी बन जाएगा, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919। नेक्स्ट है the Indian Institute of Chemical Technology. Chemical technology के जो इंडियन इंस्टीट्यूट है वो कहाँ पे देखने को आपको मिलता है? तो वो देखने को मिलता है कहाँ पे? हैदराबाद, हैदराबाद इन तेलंगाना, हैदराबाद तेलंगाना के अंदर देखने को मिलता है। और ये किसके अंडर आता है? ये आता है सी एस I R के अंडर आता है, Council for Scientific and Industrial Research के अंडर आता है। तो answer is C option, Hyderabad Telangana. इनमें से कौन सी ऐसी वैक्सीन है जो मीजल्स के लिए यूज होती है, खसरे के लिए यूज की जाती है? तो वो वैक्सीन होती है एम एम आर। इसमें तीन बीमारियां होती हैं, मीजल्स, मम्प्स और रुबेला। ठीक है, ये डिजीजेस होती हैं। मीजल्स अभी हमने डिस्कस किया था, वायरल डिजीज होती है रुबेला वायरस के कारण, जिसमें आपके पीठ के ऊपर ऐसे निशान से बनने लग जाते हैं। मम्प्स होती है पैरोटिड ग्लैंड की, पैरोटिड ग्लैंड की जो है इन्फेक्शन देखने को मिलती है। पैरोटिड ग्लैंड जो है आपकी अगर सूज जाए तो मम्प्स हो जाता है। रुबेला वायरस जो है आपका, आप अगर किसी को जो I mean to say that is rubella, ठीक है, बस आपको याद रखना है। जो मेरे दिमाग में चल रहा था वो रेबीज़ चल रहा था, ठीक है, रेबीज़ अलग चीज़ होती है, रेबीज़ होता है हाइड्रोफोबिया, जो अगर किसी कुत्ते को रेबीज़ हो रखा है और आपको काट दे तो आपको भी रेबीज़ हो जाती है, हाइड्रोफोबिया हो जाता है। तो यहाँ पे क्या है, मीजल मम्प्स रुबेला एमएमआर की वैक्सीन है, तो आंसर इज डी ऑप्शन. इनमें से कौन सा ऐसा माइक्रो ऑर्गेनिज्म है जो डाइसेंट्री करता है? अब डाइसेंट्री का मतलब क्या होता है? डाइसेंट्री का मतलब होता है कि जब आपको फीवर हो रहा हो और आपकी जो है डिफिकेशन जो है आपकी बॉडी से जो है वेस्ट प्रोडक्ट बाहर ना निकल रहे हो, और ये जो होता है ये किसके कारण होता है? शीजेला के कारण होता है। तो बी ऑप्शन क्या बनेगा, राइट आंसर बन जाएगा, शीजेला। अब साल्मोनेला, अगर मैं साल्मोनेला टाइफी लिख दूं तो अगर लिख दूं तो ये क्या कर देता है, टाइफॉइड कर देता है। और प्लस ये एक चीज़ और आपको बताता हूं, टाइफॉइड के लिए एक टेस्ट होता है that is called Widal test, ये आपको पता होना चाहिए। और लेशमेनिया, लेशमेनिया दोनों डोनोवैनी, ये एक पैरासाइट होता है, अगर ये हो जाए, ये सैंड फ्लाई के कारण होता है, ठीक है, sand fly is the carrier. Leishmania डेनोवनी जो होगा तो एक्चुअली ये क्या कर सकता है, एलिफेंटिस जो आपकी जो टांग है ना वो मोटी हो जाएगी, एलिफेंटियासिस कॉज करता है। और प्लाज्मोडियम की अगर मैं बात करूं तो ये जितना भी मलेरिया का रोग होता है वो प्लाज्मोडियम बैक्टीरिया जो मच्छर के कारण होता है, और फीमेल एनोफिलीज जो है वो फैलाता है इसके अंदर। और मलेरिया के अंदर जो है रेड ब्लड सेल, आरबीसी और लीवर के ऊपर सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है, आरबीसी और लीवर के ऊपर। तो आंसर इस क्वेश्चन का क्या बनेगा जी आपका, B option Shigella. Peptide bond जो होते हैं वो किस में बनते हैं? So this is called peptide bond, ठीक है। पेप्टाइड बॉन्ड किस में बनता है जी? यहाँ पे कोई एक चेन बनाई हुई है, this is called hydroxyl group and this is called amino group. Amino group और जो है हाइड्रोक्साइल ग्रुप के अंदर हमेशा बनता है, क्योंकि पानी तो बाहर निकल गया, ठीक है। सो इसका मतलब अमीनो ग्रुप और कार्बोक्साइल ग्रुप के अंदर ये हमेशा देखने को आपको मिलता है, कार्बोक्साइल ग्रुप और अमीनो ग्रुप के अंदर, ठीक है। ये आंसर क्या बन गया जी आपका, C option, it's called carboxy, ठीक है। मैंने बोल दिया था हाइड्रोक्सी, तो ये क्योंकि कार्बन लगा हुआ है इसमें, यहाँ पे भी कार्बन लगा हुआ है, अमीनो ग्रुप और carboxyl group, answer is C option is the correct statement, C option. इनमें से ऐसी कौन सी नोडल सेंट्रल एजेंसी है जो आपके वीट और पैडी के लिए सपोर्ट प्राइस स्कीम को जो है डिसाइड करती है? वो हमेशा स्कीम होती है कौन सी? एफसीआई। एफसीआई डिसाइड करती है, food corporation of India, clear. अब एमएसपी होता क्या है? पहले तो मिनिमम सपोर्ट प्राइस होता क्या है? मिनिमम सपोर्ट प्राइस का मतलब ये होता है कि अगर आपकी कोई भी क्रॉप है, अगर क्रॉप खराब हो जाए, ठीक है, किसी कारणवश खराब हो जाए, तो सरकार उस रेट के ऊपर आपकी क्रॉप को वो खरीद लेगी। बाकी डिपेंड करता है, अगर क्रॉप अच्छी होगी तो आपके ऊपर डिपेंड करता है सरकार को बेचनी है या फिर एक प्राइवेट पर्सन को बेचनी है। तो minimum support price government decide करती है, क्लियर, ये ध्यान रखना। और गवर्नमेंट में कौन करता है? Commission on agriculture and cost price, commission on agriculture and cost price जो है डिसाइड करती है। तो आंसर इज एफसीआई। अब एफसीआई के अगर मैं बारे में बात करूं तो एफसीआई के जो हेडक्वार्टर हैं वो कहाँ पे हैं? न्यू दिल्ली के अंदर हैं। एफसीआई बना कब था? 1965 में। पहले चेन्नई हेडक्वार्टर थे, अब न्यू दिल्ली के अंदर हेडक्वार्टर हैं। नेक्स्ट है नैस्कॉम। नैस्कॉम का मतलब क्या है? National association of software services and companies, national association of software and services companies, जिसके हेडक्वार्टर कहाँ पे हैं? नोएडा उत्तर प्रदेश के अंदर हैं। नाफेड बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, नाफेड बड़ा इंपॉर्टेंट है, national agriculture cooperative marketing federation, national agriculture cooperative marketing federation जो है इसके नाम है। और ये 1958 में ये जो है बना था और इसके हेडक्वार्टर भी कहाँ पे हैं? न्यू दिल्ली के अंदर इसके हेडक्वार्टर हैं, ये आपको याद रखना है। सो आंसर इस क्वेश्चन का क्या बन गया जी आपका, that is D option FCI.
सिकल सेल अनीमिया जो होता है वो किसके कारण होता है? पहले तो आपको बता दूं कि sickle cell anaemia is this one, जिसमें क्या होता है कि आरबीसी जो सेल होते हैं वो राउंड होते हैं और या फिर बायोकॉनकेव होते हैं, इस तरीके से राउंड और बायोकॉनकेव होते हैं। लेकिन क्या होता है कि ये सिकल सेल बनने लग जाते हैं इस तरीके से, ठीक है। और मैं सिकल को हमेशा समझता हूँ द्राती, इस तरीके से मैं सोचता हूँ, ठीक है, जो मैं आपको याद करवाने के लिए बताता हूँ, हमेशा द्राती वर्ड से आपको याद होगा। तो इसमें क्या होगा कि द्राती है तो आरबीसीज का जो लाइफ स्पैन है, वैसे तो आरबीसीज का लाइफ स्पैन 120 दिन होता है, तो ये 120 दिन से पहले ही कटते जाते हैं, कटते जाते हैं, जिसके अंदर, जिसके कारण जो है आरबीसीज की संख्या कम हो जाती है और पर्सन जो है जो डिजीज से मर सकता है। और ये अगेन जो है आपकी एक जेनेटिक डिजीज़ है, ये भी आपको पता होना चाहिए, जेनेटिक डिजीज़ है ये, क्लियर। और क्रोमोसोमल प्रॉब्लम आती है इसके अंदर। अब बात ये है कि सिकल सेल एनीमिया होता क्या है, इसमें फॉलिक एसिड की कमी हो जाती है? नहीं जी। लेवल ऑफ हीमोग्लोबिन अलग हो जाता है? नहीं, ऐसा भी कुछ नहीं है। आयरन की कमी हो जाती है? ऐसा भी कुछ नहीं है। और deficiency of the production of the less number of RBCs, बिल्कुल आंसर क्या बनेगा आपका डी ऑप्शन, जिसमें आरबीसीज नंबर में बहुत सारे कम हो जाते हैं क्योंकि कटते जाते हैं, तो answer is D option. Next है, इनमें से इन बैटल्स को आपने सीक्वेंस के अंदर लगाना है, तो बताइए जी कौन कौन सी है। So battle of Chanderi, battle of Chanderi हुई थी 1528 ईस्वी में, 1528 के अंदर, और ये किसकी लड़ाई थी? बाबर और मेदिनी राय, बाबर और मेदिनी राय की लड़ाई थी, क्लियर, जिसमें बाबर जीता था। बैटल ऑफ चौसा पंद्रह ईस्वी के अंदर हुई थी और इसमें लड़ाई हुई थी हुमायूं और शेरशाह सूरी की, शेरशाह सूरी की, जिसमें शेरशाह सूरी जीता था। और उसके बाद है बैटल ऑफ दोराहा। सो दोराहा की लड़ाई हुई थी 1532 के अंदर और इसके अंदर हुमायूं और किसकी लड़ाई हुई थी? इट्स महमूद लोदी, महमूद लोदी की लड़ाई हुई थी और इसमें जीता कौन था? हुमायूं जीता था। बैटल ऑफ घाघर, सो घाघर की लड़ाई जो हुई थी बाबर की लास्ट लड़ाई थी और ये हुई थी 1529 के अंदर और ये लड़ाई लड़ी गई थी जिसमें बाबर और जो है लोधी वंश के पर्सन थे सुल्तान महमूद, सुल्तान महमूद के साथ जो है इनकी लड़ाई हुई थी, सुल्तान महमूद और इनके सुल्तान नुसरत शाह के साथ भी लड़ाई हुई थी, नुसरत शाह, ये दोनों साथ में लड़ रहे थे। तो ये नुसरत शाह जो थे बंगाल से थे और ये सुल्तान मोहम्मद तो लोधी वंश का, लोधी वंश से बिलोंग करता था। इसमें अगेन बाबर जीता था। तो लगा लो जी पहले लड़ाई कौन सी होगी, पहले ए बनेगा, फिर दूसरा चार, चौथा, फिर तीसरा, फिर दूसरा। One four three two, that means B is the correct answer, B statement is the right one. As per 2011 census female literacy rate जो है इंडिया के अंदर कितना है? फीमेल लिटरेसी रेट, पहली बात तो हमारे देश में टोटल लिटरेसी रेट है 74.04%, जिसमें अगर मेल की बात करी जाए तो 82.1% आपका जो है मेल कैटेगरी के अंदर आता है और 65.5 जो है कैटेगरी फीमेल कैटेगरी के अंदर आती है। और हमारे देश में जो पढ़े लिखों की जो तादाद है वो कैसे डिसाइड होती है कि भाई उसकी मिनिमम एज सात साल होनी चाहिए और उसको एक साइन करते होने चाहिए। तो दिस इज़ द लिटरेसी, मतलब जो हमारे देश में बोलते हैं, और ये पर्सन कोई भी कर सकता है, ठीक है।
बट अदरवाइज मैं आपको बता दूं यहाँ पे 65.5 लिखा ना, अगर एग्जैक्ट पूछ ली जाए एग्जाम में तो 65.46 है, अगर एग्जैक्ट पूछ ली जाए, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए कि हाईएस्ट लिटरेसी रेट अगर पूछी जाए तो कहाँ पे देखने को मिलती है, हाईएस्ट लिटरेसी रेट देखने को मिलती है केरल के अंदर, और दूसरा नंबर आता है मिजोरम का, ठीक है, मिजोरम का। अगर आपसे यूनियन टेरिटरी के बाद में पूछी जाए कि यूनियन टेरिटरी में सबसे ज़्यादा जो है आपकी लिटरेसी रेट कहाँ पे है, तो लक्षद्वीप क्या बनेगा आपका राइट आंसर बन जाएगा। अगर लोएस्ट की पूछी जाए कि सबसे ज़्यादा लोएस्ट कहाँ पे है, तो लोएस्ट है कहाँ पे, बिहार के अंदर, बिहार के बाद अरुणाचल के अंदर, ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखनी है। तो ये सारे आंसर आपको पता होने चाहिए लिटरेसी रेट के बारे में। तो आंसर क्या बनेगा, C option is the correct one. Next है पूरा मॉडल। पूरा मॉडल क्या है, ये किसने दिया था, पिक्चर देख के आप समझ आएंगे, मिसाइल मैन ऑफ इंडिया जी ने दिया था। तो आंसर इसका क्या बनेगा, एपीजे अब्दुल कलाम। एपीजे अब्दुल कलाम जी ने 2010 के अंदर जो है ये पूरा मॉडल दिया था। पूरा मॉडल का मतलब क्या है, providing urban amenities to the rural area. जो शहरी चीज़ों, शहरी चीज़ें हैं वो गांव तक पहुंचा दो, बिल्डिंग्स, एजुकेशन, जॉब्स, सारा कुछ, इंडस्ट्रीज, सब कुछ गांव तक पहुंचा दो। जिससे क्या होगा कि गांव वाले लोग जो हैं शहरों में नहीं आएंगे, जिसमें, जिसके कारण अर्बनाइजेशन की जो प्रॉब्लम है जो शहरों में होती जा रही है वो नहीं होगी। क्राइम जो है आपका कम देखने को मिलेगा, पॉवर्टी जो है आपको कम देखने को आपको मिलेगी, गरीबी जो है कम देखने को मिलेगी। तो ये था पूरा मॉडल का कॉन्सेप्ट और ये दिया था एपीजे अब्दुल कलाम जी ने। तो answer is A option, missile man of India. बाकी यहाँ पे जो ऑप्शन है जैसे मनमोहन सिंह, मनमोहन सिंह के बारे में हमें याद रखना है LPG reform, liberalisation, privatisation, globalisation जब आए थे तो फाइनेंस मिनिस्टर मिस्टर मनमोहन सिंह थे, और उस टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन थे, that is PV Narasimha Rao, PV Narasimha Rao थे, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। तो आंसर इज ए ऑप्शन. अब ये थे आज के लेक्चर के अंदर क्वेश्चन। बाकी आप मेरा जीएस कोर्स परचेज कर सकते हैं जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। आपको कोड यूज करना है ये वाला। अगर आप किसी SSC exam, railway, state exam, defence exam की तैयारी करते हैं तो ये आपको बेनिफिट देगा, और जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगा। टेलीग्राम ग्रुप को आप ज्वाइन कर लीजिए, सारे लेक्चर जो है यहाँ पे शेयर किए जाते हैं। Doctor Vipan Goyal is the name जो आपको ये ढूंढना है और इसके साथ ज्वाइन कर लीजिए, सारे लेक्चर यहाँ पे शेयर हो जाएंगे। बाकी आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम के ऊपर भी फॉलो कर सकते हैं। This is my Gmail I D link, यहाँ पे अपने डाउट्स वगैरह सेंड कर सकते हैं, और this is my Twitter link, यहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। So thank you so much guys, all the very best for your exam, good luck, take care. अच्छे से आप बैठ के घर पे पढ़िए। Thank you.